नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। market Ki information पर बात कर लेते हैं फ्यूचर ग्रुप की। ठीक है, आज आपको फाइव परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला क्योंकि आज जो था ना, आज इसका जो है एग्जैक्ट रिजल्ट आने वाला था। ठीक है, तो फ्यूचर के आपको हर एक शेयर के अंदर आपको जो है आपको अपर सर्किट देखने को मिला, लेकिन मैं आपके लिए लेकर आऊँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या सीन चल रहा है भाई। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दिल्ली हाईकोर्ट ने रिलायंस फ्यूचर रिटेल सौदे पर रोक लगाई, फैसला रखा सुरक्षित। ठीक है, यहाँ पर अपन आ जाते हैं, थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। ठीक है, सौदा जो है चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए में हुआ। उसके बाद जो है आर्बिट्रेटर ने इस पर रोक लगा दी थी, फिर सीसीआई ने इसको मंजूरी दे दी थी। ठीक है, और अभी दिल्ली और अभी दिल्ली हाईकोर्ट और सिंगापुर की मध्यस्थ अदालत में मामला जो है वो चल रहा है फिलहाल। सेबी कम और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया दे चुके हैं सौदे को भी मंजूरी। ठीक है, इतना जो है इतना हम जानते हैं ऑलरेडी, इतना जो है ऑलरेडी हो चुका है। ठीक है, अब क्या हो गया कि अमेज़न की हितों की सुरक्षा के लिए अंतरिम आदेश की ज़रूरत। ठीक है, हाईकोर्ट ने क्या बोला है इस मामले में अमेज़न के हितों की रक्षा के लिए अंतरिम आदेश की आवश्यकता है। कोर्ट ने इस मामले में अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। फैसला आने तक फ्यूचर रिटेल को यथास्थिति बनाए रखने को कहा गया है। अमेज़न ने दिल्ली हाईकोर्ट में सिंगापुर की मध्यस्थ अदालत के फैसले को लागू करने के लिए याचिका दाखिल की थी। अमेज़न ने याचिका में कहा था कि फ्यूचर ग्रुप को मुकेश अंबानी के रिलायंस ग्रुप के साथ सौदा करने पर रोक लगाई जाए। सिंगापुर की मध्यस्थता अदालत लगा चुकी है डील पर रोक। ऑलरेडी हमें ये पता है, ये है अमेज़न की जो है आपत्ति है। बेसिकली 49% का जो उसने फ्यूचर कूपन्स जो है वो बाय कर रखे हैं, which is worth rupees fifteen hundred crore rupees. ठीक है, और ये सौदा कब होने वाला था? अगस्त में होने वाला था। ये जो डील थी चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए की, सेबी ने उसको मंजूरी दे चुकी थी। ठीक है, सीसीआई ने मंजूरी दे चुकी थी, लेकिन अभी अदालत ने उसको क्या कर रखा है, सेव कर रखा है उस फैसले को। ठीक है, अंतरिम आदेश को सेव कर रखा है। अगला जो शेयर है वो बहुत ही बेस्ट शेयर है भैया, किलपेस्ट का दस रुपये का आपको जंप आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो। ठीक है, मैक्सिमम चार्ट की अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर, तो मैक्सिमम चार्ट में अगर आपको देखें तो यहाँ पर शेयर ने पाँच सौ रुपये तक का जो है जंप मारा हुआ है। आप देखिए शेयर के अंदर में क्या आया है, अगर आप यहाँ देखेंगे तो शेयर जो है कुछ भी नहीं था, एक पेनी शेयर था। It's a penny share अगर आप देखेंगे, जैसे हमारे पास और भी पेनी शेयर हैं, लेकिन जब ये चलना स्टार्ट हुआ, जब ये चलना स्टार्ट हुआ तो अब आप देखेंगे चार हज़ार से भी ज़्यादा का जो है इसने रिटर्न दिया। देखिए पाँच हज़ार का रिटर्न आपको दिख रहा है, ये पाँच हज़ार का रिटर्न कंपनी ने दिया है निकाल के। तो यहाँ से आपको कुछ साफ हो जाएगा कि किलपेस्ट के बारे में। देखिए company says they have sold fifty lakh COVID nineteen R T P C R test in January at an average price of ninety five. देखिए आज अभी इन्होंने टेस्टिंग के लिए सेव किया। देखिए आजकल क्या होगा, चाहे कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन जो है कोविड नाइन्टीन आने के बाद ख़त्म हो जाए, ठीक है, सपोज़ कि कोविड नाइन्टीन हमने ख़त्म कर दिया है, मोस्ट मोस्टली हमने ख़त्म कर दिया वैक्सीन के थ्रू, ठीक है, लेकिन क्या होगा, जब कभी भी हम हॉस्पिटल वगैरह में जाएंगे, टेस्ट तो हमारा मैंडेटरी होगा कोविड का, कोविड का टेस्ट मैंडेटरी होगा, तो ये जो चीज़ है ना, इसमें रेवेन्यू जो है कंपनी की बढ़ती ही जाएगी। अब देखिए यहाँ पर जो अगले शेयर की बात करने वाला हूँ वो है ambuja cement. आज भी छः परसेंट का उछाल आपको देखने को मिला। बोर्ड की मीटिंग अट्ठारह तारीख को क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के लिए। मैं बोल रहा हूँ आपको इस शेयर के अंदर में आप दाव लगा दो। ये वो शेयर है जो आपको केवल और केवल पैसे बना के दिखा। देखिए अगर मैं आपको मैक्सिमम चार्ट की बात करूँगा ना, तो मैक्सिमम चार्ट कैसा है, देखिए अप साइड है, फिर अप साइड है, अप साइड है, अप साइड है। देखिए जितना गिरता जा रहा है ना बढ़ता ही जा रहा है। और ये कोरोना में जो था वो मेकअप ऑलरेडी जो है कंपनी ने कर दिया है फिलहाल के लिए, ठीक है। मैक्सिमम चार्ट की बात करें तो यहाँ हाईएस्ट आपको देखिए दो सौ पिचहत्तर रुपये, जबकि यहाँ पर दो सौ छिहत्तर, तो ऑलरेडी वो जो है मेकअप हो चुका है जितना भी कंपनी ने अभी तक जो है गवाया था फिलहाल के लिए। और कंपनी का देखिए थाउजेंड परसेंट का रिटर्न है, ईजिली दे देती है कंपनी, ईजिली पाँच सौ परसेंट का रिटर्न यहाँ पर देखिए आपको केवल और केवल तीन एक साल के अंदर कंपनी ने दे दिया। कंपनी बहुत स्टेबल चल रही है, केवल और केवल प्रॉफिट कमाने के ऊपर काम कर रही है। तो यहाँ पर एक मुर्दा कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं, siyaram silk mills के बारे में, ठीक है। यहाँ पर आपको एक मैक्सिमम चार्ट मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए कंपनी जो है जब यहाँ पर चल रही थी ना, कंपनी का प्राइस देखेंगे तो आप पेनी शेयर था भाई, पेनी शेयर था। यहाँ पर देखिए आप पेनी शेयर, उसके बाद कंपनी का प्राइस ऊपर तक गया साठ रुपये सत्तर रुपये से, फिर कंसोलिडेशन करने लगा कंपनी का प्राइस। और देखिए यहाँ से जब भागना स्टार्ट किया ना तो कंपनी ने रिकॉर्ड तोड़ दिए, ठीक है। हज़ार परसेंट का जो है कंपनी ने रिटर्न आपको निकाल के दिया। और अगर आप यहाँ से बात करेंगे तो कंपनी ने ऑलमोस्ट सत्रह सौ परसेंट का जो है रिटर्न निकाल के आपको यहाँ पर दिया है, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि कंपनी का जो प्राइसिंग है ना ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है, सीधे यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ से जो हाईएस्ट जो कंपनी ने बनाया था सात सौ पैंतालीस रुपये का, वहाँ कंपनी जा सकती है। और कैसे जा सकती है वो मैं आपको दिखाता हूँ। कंपनी जो है वो पूरी तरह गिर चुकी थी। देखिए आप आज भी इसके अंदर छः परसेंट का जो है आराम से आप प्रॉफिट देख सकते हैं, ठीक है। कंपनी के अंदर में नेट प्रॉफिट की अगर बात करें दो सौ पचहत्तर पॉइंट एक मिलियन का जो है प्रॉफिट आया। और देखिए जो था ईयर टू ईयर पिछले बार का वो छिहत्तर था, तो उससे एटलीस्ट इन्होंने फोर टाइम्स जो है रेवेन्यू जनरेट करी है, फोर टाइम्स जो है रेवेन्यू जनरेट करी है। ईयर टू ईयर की बात करें तो कंपनी ने ऑलमोस्ट सेम कोविड नाइन्टीन के बाद भी सेम रेवेन्यू जनरेट कर दिए ईयर टू ईयर भी। तो this is a bounce back position. और ये आपको बता इसलिए रहा हूँ क्योंकि देखिए प्रमोटर्स होल्डिंग देखेंगे आप, प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को इंक्रीज़ ही किया है। देखिए डिक्रीज़ की जगह कंपनी ने प्रमोटर्स होल्डिंग को इंक्रीज़ ही किया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो डी I S का भी पैसा यहाँ पर जो है लगा हुआ है और पब्लिक के पास में कितना है, केवल और केवल ट्वेंटी परसेंट के आसपास, ठीक है, ट्वेंटी वन परसेंट मान लीजिए आप तो, ठीक है, ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास है, ठीक है। तो जहाँ पर एटी परसेंट पैसा प्रमोटर एंड डी I S के पास में है, तो यहाँ पर आपको अपनी पोजीशन बनाना सिक्योर है आपके लिए बेसिकली, क्योंकि अगर सबसे ज़्यादा लॉस होगा तो वो किसको होने वाला है, प्रमोटर्स वगैरह को होने वाला है। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो बेसिकली कंपनी है फ़िलहाल जो है अपना जो बोरोइंग है उसको देखिए कम पे कम करती जा रही है, ये देखिए। तो कंपनी जो है बाउंस बैक की स्थिति में आप आ, कह सकते हैं। यहाँ से अगर आप नेट प्रॉफिट देखेंगे तो देखिए कंपनी ने थ्री डिजिट के अंदर में किया था जब कंपनी पीक पर थी, ठीक है। उसके बाद डिक्लाइन हुआ, लेकिन अब क्या हो रहा है, अब वापस से शेयर जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहा है, जो नेट प्रॉफिट है वो पॉजिटिव होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो दो नेगेटिव है ना, वहाँ से अब कंपनी को क्या है पॉजिटिव आउटपुट मिलने वाला है, ठीक है। आप देखेंगे तो मार्केट लीडर के अंदर में फोर्थ नंबर पे आता है siyaram सिल्क के नाम से में, ठीक है। तो कंपनी का जो बेसिकली मैं आपको दिखा देता हूँ, return on capital employed and equity भी काफ़ी ठीक ठाक है, टू डिजिट के अंदर में है ऑलमोस्ट, और कंपनी डिविडेंड भी जो है देती है। बुक वैल्यू जो है एक सौ छियालीस रुपये, तो करंट प्राइस के आसपास में ही चल रहा है, आसपास में ही चल रहा है। और कंपनी का जो मार्केट कैप है वो थाउजेंड करोड़ रुपए इसके आसपास है। तो कंपनी के अंदर पोटेंशियल आ रहा है, वापस आ सकता है सिल्क का। और ऑलरेडी जो है गवर्नमेंट ने बोला है कि बेसिकली गवर्नमेंट जो है टेक्सटाइल के पार्क्स बनाएगी, ठीक है। तो इसको काफ़ी फ़ायदा जो है होने वाला है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं फैब्रिक्स रेडीमेड गारमेंट्स, तो जब टेक्सटाइल को बढ़ावा दे रहे हैं तो इनको भी बढ़ावा मिलेगा, सीधी सी बात है। और यहाँ पर आया चौंकाने वाला डेटा थोड़ा सा, क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया HDFC का वो 65% जो है डाउन है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ऑपरेशन फॉल्स हुए हैं 42 परसेंट, ग्यारह हज़ार सात सौ सात करोड़ रुपए रेवेन्यू से, ठीक है। Average loan size was higher thirty lakh says HDFC। तो यहाँ पर थोड़ा सा HDFC को जो है झटका मिला है। और ये रहा कंपनी का शेयर, आप देख सकते हैं यहाँ पर शेयर ने एक जंप के बाद में कंसोलिडेशन किया, लेकिन इन दी एंड थोड़ा बहुत यहाँ पर डिक्लाइनेशन आपको देखने को मिला। देखिए मैक्सिमम चार्ट की अगर बात करें तो कंपनी ने यहाँ पर एक हाई बनाया था, अगर आप देखेंगे चौबीस सौ चार रुपये का, लेकिन कंपनी ने जो एक गैप अप है उसको भी काफ़ी हद तक पूरा कर लिया है, ठीक है। कंपनी के अंदर में एक आपको एक स्ट्रेट लाइन चार्ट दिखेगा और कंपनी के अंदर में ये जो डिक्लाइनेशन आया है, ये जो डिक्लाइनेशन आया है ये this is just because of the Covid. देखिए कंपनी के अगर आप चार्ट पैटर्न को अगर आप फॉलो करेंगे ना, भाई साहब बढ़ता हुआ चार्ट है, बढ़ता हुआ चार्ट है केवल। कहीं से भी अगर आप चार्ट को उठा लें तो अप ट्रेंड चार्ट ही आपको देखने को मिल रहा है फिलहाल के लिए। आप देखें सीधा अप ट्रेंड चार्ट है, तो कहीं पर भी आपको कोई दिक्कत देखने को मिल रही है, this is just a Covid situation और उसी की वजह से जो है इसके अंदर डिक्लाइनेशन आया। अदरवाइज इसने जो इसका पिछला जो मैक्सिमम था उसको भी तोड़ दिया है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं एफआईएस पूरी तरीके से पटरी पर आ गया, छः हज़ार करोड़ का माल जो है कंपनी ने बाय किया है, सॉरी एफआईएस ने बाय किया है एंड डीआईएस ने बेसिकली दो हज़ार करोड़ रुपए का जो है शेयर सेल किया है। डीआईएस ऑलवेज बेचता है जब भी मार्केट बढ़ता है और खरीदता है जब भी मार्केट गिरता है। एफआईएस ने काफ़ी अच्छा माल जो है उठा लिया है वापस से, ठीक है। एफआईएस ने जो है इनपुट दिया है वापस से आफ्टर बजट के बाद में, आफ्टर बजट के बाद में वापस से एफआईएस जो है सेक्टर वाइज जो है वापस से इन कर रही है पैसा, ठीक है। बजट से पहले उन्होंने निकाल लिया ताकि वो बजट के बाद में जो पोटेंशियल सेक्टर है उसके अंदर पैसा इन्वेस्टमेंट कर सके। और यही मैंने आपको वीडियो बजट आने से चार पाँच दिन पहले बताया था कि मार्केट जो है वो पुट के लिए है, बजट आने के बाद में जो है एफआईएस वापस से पैसा इन करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट को एफआईएस गिरा पाएगा चौवालीस से छियालीस के हज़ार के बीच में, ठीक है। छियालीस हज़ार से नीचे का रेजिस्टेंट मैंने आपको बताया था, छियालीस हज़ार बहुत बढ़िया रेजिस्टेंट है, उससे नीचे मार्केट गिरना बहुत ही मुश्किल था और वही हुआ, छियालीस हज़ार चार सौ तक जो है वो बेसिकली मार्केट गया था, ठीक है। उसके बाद से फिर बजट आया एंड बजट के बाद से तो मार्केट ने बूम मार दिया है। चलते हैं मुद्दे की बात पर। यहाँ पर आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट इसका और कर सकते हैं मुझे डीएम डायरेक्ट नहीं। और यहाँ पर मैंने व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाके आप क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं मुझसे। फ्री ऑफ कॉस्ट की नॉलेज आपको जो है मिलती है यहाँ पर, ठीक है। नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग का भी लिंक दिया हुआ है आपको, अगर कोई अल्टरनेटिव अकाउंट खुलवाना हो जीरो रुपये के अंदर, zero M C charges, zero brokerage charges के साथ में, तो आप इस लिंक पर जाकर क्लिक करें। जिस स्क्रिप्ट में आप डील नहीं कर पाते तो एंजल ब्रोकिंग के थ्रू आप उस स्क्रिप्ट में डील कर पाएंगे। एक अल्टरनेटिव अकाउंट, एक ऑप्शन अकाउंट आ जाएगा जीरो रुपये के अंदर में अगर आप इस लिंक से साइन अप करेंगे तो। So guys thank you so much, मिलते हैं कल।